दोस्तों, आप जब घर बनाते हैं तो आपको ghar ka CD बनाना बहुत ज़रूरी है और ghar ka CD बनाने के लिए आपको किस तरह से बनाना चाहिए, कैसे हिसाब करना चाहिए, सब कुछ इस वीडियो में बताने वाला हूँ। वीडियो को लास्ट तक देखिए और चैनल में पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबा लीजिए, क्योंकि इसी तरह का नया नया वीडियो आपके पास पहला आता रहेगा। दोस्तों, सबसे पहले क्या करना, आपको देखना है कि फ्लोर से लेके छत तक जो टब है, टब तक कितने हाइट आप रखना चाहते हैं। मान लो आपका छत अगर 10 फीट है तो एक, एक फीट का मतलब 12 इंच, तो आपको क्या करना है, 10 से आपको गुना करना है बारह, 12 इंच, तो आपका टोटल हो गया है 120 इंच। आपको ये देखना है कि आपका riser कितना रखना चाहते हैं। मान लो आपका riser 6 इंच है, अब 6 इंच, 7 इंच, 8 इंच भी रखते हैं, तो नॉर्मली 6 इंच ज़्यादातर रखते हैं। तो आप क्या करना है, इसको जो है 6 इंच से भाग करना है। 120 इंच को 6 इंच में भाग करना है। दोस्तों, आपको तो ये वाली हाइट आपको मिल गया है, तो आपको ये जो पैर रखने वाली जगह है, आप इसको कैसे निकाले हिसाब, तो मैं आपको बता रहा हूँ। दोस्तों, ये वाली जगह हो, ये वाली जगह जो है, इसको आप 10 इंची, 1 फीट या 9 इंची जितना भी आप रख सकते हैं, आपके हिसाब से रखे, रख सकते हैं। तो नॉर्मली हम 10 इंच के हिसाब से करेंगे। तो आपको क्या करना है, 20 को 10 में गुना करेंगे तो आपका जो है 200 इंच हुआ है। तो इसको आप क्या करेंगे, इसको 12, एक फीट का मतलब 12 इंच, तो इसको 12 में भाग कर, करेंगे तो आपको ये होगा 16 फीट होगा। तो ये वाली जो जगह है ये 16 फीट होगा। तो हाइट आपका अगर 10 फीट है तो आपका लंबाई 16 फीट में आपका बनेगा। तो इस तरह से कैलकुलेट करते हैं। दोस्तों, I hope आपको समझ में आ गया होगा। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिए, चैनल में पहली बार आए तो सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।